नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट करप्शन के इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग इस चैनल के माध्यम से जानेंगे यदि किसी थाना द्वारा यदि वांछित सूचना 30 दिनों के अंदर नहीं दी जाती है या विलंब से दी जाती है या झूठी दी जाती है या गुमराह किया जाता है तो आप इसके खिलाफ कहाँ प्रथम अपील दायर कर सकते हैं, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। जो इस चैनल से पहली बार जुड़े हुए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन दबाकर ऑल पर क्लिक कर लें, जिस प्रकार इस तरह के हर वीडियो का नोटिफिकेशन शीघ्र पहले आप लोगों को मिले तथा एक लाइक अवश्य करें। उपयोगी लगे तो अपने अपने ग्रुप में व्हाट्सएप पर, अपने फेसबुक पर, अपने इंस्टाग्राम पर या अन्य मीडिया ग्रुपों में इसे अवश्य शेयर करें, जिससे भारत के हर नागरिक को इसकी जानकारी हो सके और वो अपने भ्रष्टाचार के खिलाफ rti का प्रयोग ठीक ढंग से कर सके। तो चलिए हम लोग जानेंगे कि यदि किसी थाने द्वारा वांछित सूचना प्रदान नहीं की जाती है तो हम लोग वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक कार्यालय को प्रथम अपील दायर कर सकते हैं। तो यह फॉर्म है प्रथम अपील का, जिन्हें फॉर्म ना हो वो सादे कागज़ पर भी लिखकर अपील दायर कर सकते हैं या वो टाइप अपना करा सकते हैं। तो सेवा में अपीलीय प्राधिकार, वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक कार्यालय भागलपुर महाशय, चूँकि मुझे कोई निर्णय प्राप्त नहीं हुआ है या चूँकि मुझे लोक सूचना पदाधिकारी कार्यालय का नाम दे देंगे, मैंने ओपी भवानीपुर के खिलाफ यह अपील किया है के निर्णय से क्षुब्ध हूँ, यह अपील आपके समक्ष दायर करता हूँ। मैं आवेदन का विवरण नीचे दे रहा हूँ। अपना अपीलकर्ता अपना नाम लिखेंगे, पूरा पता लिखेंगे, लोक सूचना पदाधिकारी का नाम लिख देंगे, उसका नाम जानते हैं तो नाम भी ब्रैकेट में लिख सकते हैं, पता लिख देंगे, ओपी भवानीपुर कार्यालय या जिस भी थाना से आप संबंधित हैं थाना का यहाँ पता देंगे कार्यालय का, ओपी कार्यालय भवानीपुर, नारायणपुर, बीरपुर, नौगछिया से यह संबंधित था वांछित सूचना। मैं उन्हीं के खिलाफ प्रथम अपील किया हूँ। अब तक कोई सूचना उपलब्ध नहीं हुआ है। तो प्रथम अपील करने में 30 दिन का समय लगता है। यदि आप लोगों को 30 दिन के अंदर सूचना नहीं दी जाती है तो आप प्रथम अपील अवश्य कर दें। प्रपत्र को समर्पित करने की तिथि, तो जिस दिन आप प्रपत्र को भरे होंगे पहला आवेदन जो सूचना के लिए भरेंगे उस दिन का डेट दे देंगे और वांछित सूचना, मैंने यहाँ एक पुलिस रिपोर्ट से संबंधित एक सूचना मांगा था जिन्हें ससमय भवानीपुर ओपी द्वारा नहीं दिया गया, तो मैंने प्रथम अपील किया था। यहाँ देखिए आप लोगों, मैंने पुलिस उप महानिरीक्षक पूर्वी क्षेत्र भागलपुर से मिलकर दिनांक सोलह ग्यारह दो हज़ार अठारह को एक आवेदन दिया था, जिसमें ओपी अध्यक्ष महोदय ने जांच का डी आर नंबर इतना इतना तिथि से रिपोर्ट किए हैं, जिसमें कहा गया है कि द्वितीय पक्ष के विरुद्ध एक सौ सात के तहत निरोधात्मक कार्रवाई की गई है। पुलिस रिपोर्ट की प्रमाणित छायाप्रति निबंधित डाक डाक से चाहता हूँ। इसके लिए मैं दस रुपये का भारतीय पोस्टल ऑर्डर रसीद संख्या से दे रहा हूँ। अपील करने में बिहार राज्य में दस रुपये का फ़ी रखा गया है। किसी किसी राज्य में निःशुल्क भी है, किसी किसी राज्य में ज़्यादा शुल्क भी है, तो अपने अपने राज्य से आप पता कर लेंगे क्या शुल्क है, वो दे सकते हैं। अब है सूचना जो मांगी गई थी नहीं मुझे मिली, अवधि जिसके द्वारा सूचना की मांग की गई थी, प्रपत्र क में आवेदन समर्पित करने का तीस दिन पूरा होने की तिथि, ऐसे तेरह दस को मैंने मांगा था तो तेरह ग्यारह को तीस दिन पूरा हो गया। अपील करने का कारण, तो प्रपत्र क में आवेदन समर्पित करने के तीस दिन के अंदर मैं कोई तीस दिन के अंदर मुझे कोई निर्णय प्राप्त नहीं हुआ, या कोई निर्णय आपको दिया गया है उससे आप क्षुब्ध हैं और संतुष्ट हैं, तो इसमें लिख देंगे लोक सूचना पदाधिकारी के निर्णय संख्या जिस ज्ञापांक पत्रांक दिनांक से दिया गया होगा उस डेट समय दे देंगे इसमें, उससे आप क्षुब्ध हैं तो उसके खिलाफ प्रथम अपील कर सकते हैं। प्रपत्र क में आवेदन समर्पित करने के तीस दिनों के अंदर कोई निर्णय अब तक मुझे नहीं हुआ है, दोषी के विरुद्ध कानूनी नियमानुसार कार्रवाई की अनुशंसा की जाए। या अपील का आधार मामले में संक्षिप्त तथ्य और भी आप कुछ कहना चाहते हैं अपील में तो वो इसमें भर देंगे। अपील दायर करने की अंतिम तिथि फिर तीस दिन मतलब साठ दिन के अंदर होता है, तो तेरह ग्यारह के बाद तेरह बारह को अंतिम तिथि पड़ता है। प्रार्थना या राहत, मुझे सूचना के अधिकार के तहत अड़तालीस घंटे में सूचना उपलब्ध कराया जाए। मैंने जो भी थाने से रिपोर्ट मांगा था वह जीवन और स्वतंत्रता से संबंधित होने के कारण सूचना अड़तालीस घंटे के अंदर ही दी जानी चाहिए थी, और यह नियम है, प्रावधान है, इसलिए आप सूचना के अधिकार के तहत अड़तालीस घंटे में भी सूचना प्राप्त कर सकते हैं। अपना हस्ताक्षर, मोबाइल नंबर लिख सकते हैं, स्थान जहां से आप दे रहे हैं वहां इसमें प्रपत्र क की छाया प्रति संलग्न कर देंगे, स्व भी प्रमाणित करके आप पुलिस अधीक्षक के समक्ष आप प्रथम अपील किसी भी थाने के खिलाफ कर सकते हैं। जय हिंद।